खर्गोन चिले के सनावत चीत्र मोड मार्ग पर बनी प्रेम प्रकास एग्रो इंडरस्ट्रीज के कर्मचारी अमान सीय खर्गोन से दो अग्यात लोगों ने रेकी कर 3 लाख रुपे की लूट को अंजाम दिया है पूरा मामला यह है कि जिनिंग फैक्टरी के कर्मचारी अमान सीय खर्गोन रोड इस्थित भारती स्टेट बेंक से 3 लाख रुपे की राशी लेकर मोटर साइकल से जिनिंग की और जा रहा था जिनिंग से मातर दो सो मिटर की दूरी पर चीतर मोड फाटे पर अग्यात दो लोगों ने अमान सीय का पिछा करते हुए उसकी आँख में मिर्ची जोग दी जिससे वो बाइक सहीत निचे गिर गया और उसके पास पालेथिन की थेली में रखे हुए तीन लाग चीन के ले गए चीना चप्टी में थेली भी फट गई अमान सीय गायल हो गया मोके पर पुलिस पहुची गायल अमान सीय को अस्पतल पहुचाया जिनिंग फेक्टरी के मालिक विनो जेन ने बताए कि अमान सीय बेंक से रुपे लेकर आ रहा था कि रास्ते में अग्याद मदमासों ने मिर्ची डाल कर तीन लाख रुपे की राशी लुट ली बदमासों का कोई सक्रिय दल है जो नगर में और आज-पास ग्रामिंड शेत्रों में वार्दाते कर रहा है और नगर की पुलिस को चुनोती देकर वार्दात पर वार्दात को अंजाम दे रहा है विगत तीन दिनों में ये छटी वार्दा थे जिसमें ग्राम साला वर धसगाओं के मंदिरों में गहिनों की चोरी थाने के पास ही होटल वेवसाई के यहां चोरी कर चुके हैं सनावद से प्रभु दोगाया की रिपोर्ट क्या नाव आपका अमान सिंग्ग क्या हुआ था यह आज आपके साथ में गटना गटी सरमें एस बेंक करगों रोड से तीन लाग रुप लेकिया आया था जैसे खुडगा रोड टर्नल या मेंने तो यह बर दो एक्ति मेरे पीछे आए उन्होंने मेरे आखों में मिर्ची डा अपने अंजाम दिया में जैसे आगे जा रहा तो मेरे पीछे साहिव साइट से मेरे आखों मिर्ची डाली और मेरे से पेमेंट चुड़ा के लिए गया है कि इतने लग रुपे थे सवसों के नोट थे तो तीन बंडल हां सुटली बंदी थी उन्हों तीन बंडल को मैं लट तो आधमी को बैंक पेमिंट लेने के लिए भेजा था तो तीन लाख रुपे से इस्टेट बैंक से बेड़े रोड तो वो आते आते रस्ते में टर्न लिया इसने मिर्ची डालके दो एक लोग आये और लेकर चले गए तो यह लोट जो लेकर आ रहा था तो कितने-कितने की राशी थी यह तीन लाक रुपे थे सो सो के तीन बंडल इससे पहले भी नोट लेकर आया था नहीं बैंक से पहली बारी लाए रोज रूटिंग एग्रो एन इंडिस्टीज अब देख रहे हैं हमारा चैनल आज डेव्यू 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भुलें